हसी गयब हो गई स्वामी रह nasalषी सबेर तब हस लेते सबेरे बहुक्त बाते हैं योग वैट तबCont acontecer तसारे जिनह दिल रोटे अब हसी के लिए भी योग किया जाता है तो समय लो इस्तिती कितनी बिकट है कि आदमी की हसी गयब हो गई और आवस्ता ऐसी चलती चली जा रही है कि आज हम सवेरे पढ़ रहे थे एक पूर्व राज्य पाल हैं उन्हें आत्मत्या कर ली अब ही तो हम देखते थे इस महीन में हमारी पास लगबग हैँव न उन्हें पांच छैसूचना ऐत्य हैं कि 20 बरस्ते लेकर के बज़ 15 बरसे लेकर के बीज बरस के बच्चों ने फांसी लगा वीजनी तो अबोध है लगा लिये अब राजिपाल फांसी लगा रहा है प्रतिष्था भी यह हमcciónच प्रात होने के बाद भाए अभी फांची क्यों लगाना है। लिखावी ओने और अभी और अभी latat makeup you अव इस जीवन से उब चुके हैं अभना जीवन सुरू करने के इच्छा है। यह लिखा हैं। उन्हें यह बता नहीं पता नहीं नहीं सुरू तोड़ी होता नया जीवन भी शुरू हो जाए मात्मा के विए ने क्या लिखा जीवन ते मरना भला जीवन ते मरना भला जो मर जाने कोई जीवन ते तो मरना अच्छा जो कोई मरना जान ले मरना भी तो नहीं जानते हैं फासी चड़ना मरना समझते हैं जीवन ते मरना भला जो मर जाने को होई और जिय ते पहले जे मर ते अजरा मर वह होए। जी ते जी मरना सी लोग अजरा मर हो गये। मनीशी लोग जो होते हैं अब हम जी जीवन से तंग आरे हैं। जी जीवन ने हमें परेशान का रखा है, उस जीवन को छोड़ना दो, नहीं चेत्र में आजाओ, आनन्दी आनन्द है, पर उसे जव तक नहीं छोड़ोगे और फांती रखा के मर जाओगे तो अगला जीवन बही शुरू हो जाएगा, फिर बोईतसा हो जावेगे, जहां मर अगला जीवन बही शुरू हो जाएगा, तो यहां से परेशान गए तो वहां पर भी ऐसे ही हो जाता है, ऐसी इस्ति हमारे जीवन में ना आ जाए, हमारे बच्चों के जीवन में ना आ जाए, इसके लिए सत्संग जरूरी है, सत्संग इसी लिए जरूरी है, संसार के जित उनमें को साभविक रूप से इंद्रियों की प्रवत्ति इंद्रियां जड़ हैं तो उनकी प्रवत्ति जड़ में होती है भाई विरादरी वाला विरादरी में तो जाता है आप देख ले ना गाए चर रही होंगी ना, गाए देखाय देऊ गाए में यहाँ जाब गाए जाबैगी तो यह सावहल प्रुम्ति है कि जो जिस जाती का उसी में जाता है इंद्रियां जड़ हैं तो कहां जाएगी संसार के जड़ महीं जाएगी तो मन बड़ा लगता उसमें मन भी जड़ है लेकर जहां वो जा रहा है जहां परिंद्रियां जा रही है वह आनद है नहीं जड़े कहा आनद है और ढूड़ता आनद है ढूड़ता क्या है आनद ढूड़ता किसे कह ढूड़ता वहाँ ढूड़ता जहां है नहीं और एस सीलिए उप्रों परफासी लगा ली ता की हो जर बुलता में है नहीं और सारी जिंदगी ढूरते ढूरते हो से होगई और मिला नहीं तंग आकर परफासी लगा लेता जो आनन्द चाहिए था वो आनन्द उसे कही मिला ही नहीं जब मिला नहीं तो क्या करेगा पर फासी लगाता कि सब देख लिया अकपद ले लिए प्रतिष्टा ले लिए सब कुछ ले लिए और जो लोग जड़की तरब नहीं जाते उधर अपने को मार लेते और उधरी चलते है जितर आनन्द है उनके जीवन में आनन्द का ठीक आनने कुछ भी नहीं तब भी आनन्द में उनके पाप कुछ नहीं है और मउज ही कमी नहीं महात्मा कवीर से का दुनिया देखो कैसी मौझ मार रही कोई दावत है मारो कोई बेराव जारो कोई नाच कर रहो कोई तो मैं यहां बैठे रहते हैं केले कुटिया में कचु दुनिया की बाहर देखे लो हूँ तो कवी ने कितना सुन्दर उतर दिया हमने दुनिया से आ रही क्या हमें तो वो मस्ती आ रही है कहां हम उसकी तरफ बढ़ गए हैं जहां आनंद का सुरू तो बैता है हम उदर पहुँच गए हैं जहां आनंद ही आनंद है क्या कहते हमने इश्क मस्ताना हमने दुनिया से आ रही क्या हमें दुनिया से यारी ना है ना हमें दुनिया की जो चल रहे हैं ते कोई यारी हम बैरी रही नहीं हमने इश्क मस्ताना हमने दुनिया से आ रही क्या हमारा यार है हमें हमने को भी करा रही क्या परेशान कौन है यार के पास आनद है, वो कहते हैं, हमने यारी ऐसे जिखी है, तेरी दुनिया से यारी है, दुनिया में आनद है नहीं, और हमने जिसे यारी की उसे आनद है, हमने इश्क मस्ताना, हमने दुनिया से यारी क्या, हमारा यार है हमने, हमने को वेकरारी क्या, कवीरा इश्क का हमा संसार इश्क किस्से करता है। जडवस्टुमों से फासी लगाता है। गाटा पड़ गो तो फासी लगाए लिए। एक बालक न फासी लगा लिए। पत्नी को लेने गया उसने आने से बना कर दिया और फासी लगा लिए। कहते हैं हमने इश्क मस्ताना हमने दुनिया से आ रही क्या हमारा यार है हमने हमने को बेकर आ रही क्या कवीरा इश्क का हमारा दूई को दूर कल दिल से दूई कहते हैं संसे को भगवान कशने की ताम क्या कहा संसे आत्वा भिन अश्यती जो तही नहीं कर पा रहा है कि ब्यारी बढ़िया है कि गोवर्दन बढ़िया है जो तही नहीं कर पा रहा है कि मत्रा जाए ये कासी जाए जो इसी चक्कर पड़ा कहा जाए तो कृष्ण ने क्या कहा है ऐसे संसे आत्मा क्या नास हो जाता किसने कहते हैं संसे आत्मा विनर्श्यती उसी को कीता कवी ने क्या कहा कवीरा इश्क का मारा दूई कर दूर कर दिल से ये दुविदा को दूर कर दे कवीरा इश्क का मारा दूई को दूर कर दिल से जो चलना चलनी रहा मुश्किल है तो शिर पर बोजबारी क्या वैसे चलना मुश्कल हो दो पसीने आ रहे गठरी और लादलू पाप की वैसे भी तो दुनिया में मुश्कला है चलना और पाप की गठरी और सिर पर दरली पे तो मरेगा यह और क्या होगा पर भांजी लगानी पड़ेगी कि कहते हैं ऐसी इस्तिसी से बचने के लिए हम करें क्या हम ऐसी इस्ति बचने के लिए यही करें कि उसी की तरफ चलेंगा आनन्द है